नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल ADDA GURU पे। आज जो है श्रीलंका वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच में पहला ODI मैच खेला जाएगा और ये मैच दम्बुला से लाइव देखने को मिलने वाला है। ढाई बजे ये मैच स्टार्ट हो जाएगा इंडिया के हिसाब से। तो आज भी एक ज़बरदस्त मैच होने वाला है और आप लोगों को मैं बता दूं भाई, बैक टू बैक विनिंग कर रहे हैं। लास्ट पाँच मैच उठा लो भाई, वन साइडेड कुछ ना कुछ प्रॉफिट करते हुए आए हैं। और आप लोगों को भी अगर लॉस कवर करना है तो मैं एक ही वादा करता हूँ भाई, दस मैच में से अगर आप सात आठ मैच जीतेंगे ना तो आपका प्रॉफिट ही होगा। और मैं आपका प्रॉफिट करवा रहा हूं, आप जाके हमारे टेलीग्राम पे चेक कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया और पहले कमेंट में मैंने पिन कर दिया, यहाँ से जुड़ सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। चलिए आज के मैच की कवर कर लेते हैं फटाफट से कि कौन जीतने वाला है, क्या होने वाला है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट पिक्स आएंगे। तो दोस्तों आज जो है सबसे बड़ी चीज़ ये है कि भैया देखो ODI मैच है और श्रीलंका के होम ग्राउंड पर है। अब ये क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पर, सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो बारिश। दोस्तों बारिश का चांस है अस्सी परसेंट और ODI फॉर्मेट जो है वो थोड़ा सा लंबा फॉर्मेट है। तो मैं आपको एक ही चीज़ कहूँगा भाई कि बारिश वाले मैच में थोड़ा कम इन्वेस्टमेंट करना। अब क्यों करना, मान लो सबसे पहले किसी टीम का बैटिंग आया, ठीक है, ये बैटिंग आया, इसने बैटिंग किया, दूसरी टीम ने बॉलिंग किया। बॉलर्स ने क्या किया, बॉलर्स अच्छे नहीं हैं फिर भी इन्होंने पूरे पचास ओवर के बॉलिंग कर लिया। अब सेकेंड इनिंग में डीएलएस मेथड आ गया, मान लो कि भैया बारिश हो गया, अब वहाँ पर क्या कितने दस ओवर करवा रहे हैं, दस ओवर करवाएंगे तो बॉलर का ओवर कट जाएंगे। अगर श्रीलंका का बॉलिंग आ गया है दस ओवर में, बॉलर्स को कितना ही बॉलिंग में ऑप्शन मिलेगा, नहीं मिलेगा, उनके ओवर वैसे कट जाएंगे। अगर बारिश नहीं हुआ तो श्रीलंका के बॉलर्स डेफिनेटली चलेंगे चलेंगे और गुच्छे में विकेट निकालेंगे। तब प्रॉब्लम क्या होगा कि श्रीलंका के आपने बॉलर्स लिए नहीं है, बारिश होगा या ना होगा इस पर डिपेंड रहेगा। तो आप लोगों को बस इतना ही है भाई, श्रीलंका के मैच में थोड़ा सा कम इन्वेस्टमेंट करना, इंडिया वाला मैच है उसमें आप लोग ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि इंडिया वाले मैच में भी हम लोग वन साइडेड विन कर रहे हैं, ठीक है। और ह्यूमिडिटी लेवल अठहत्तर है, पच्चीस परसेंट जो है चांस जो है बारिश का रहने वाला, वो सन और क्लाउड रहने वाले हैं, ठीक है। तो ये चीज़ कवर हो गया होपफुली। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पर से देखिए ग्राउंड स्टेट्स की कौन से चलते हैं। यहाँ पर मीडियम पेसर अच्छे चलते हैं, ऑफ ब्रेक ऑर्थोडॉक्स, मतलब थोड़े से जो स्लो बॉलर्स हैं उन पे थोड़ा सा ज़्यादा आप लोग नज़र डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। स्पिनर्स, मेनली स्पिनर्स चलते हैं। और हाँ एक चीज़ है, धूप निकलता बारिश नहीं होता तो एक और मज़ेदार मैच रहता, बट बारिश की वजह से थोड़ा सा अनप्रिडिक्टेबल होगा, वो चीज़ मैं अभी कवर नहीं कर रहा क्योंकि लंबा हो जाएगा फिर। अब बात करें बैटिंग फर्स्ट, बैटिंग फर्स्ट वाले और बैटिंग सेकंड में से कौन सबसे ज़्यादा जीतता है। देखो बैटिंग सेकंड वाले ने यहाँ पर बावन परसेंट मैच जीता हुआ है और बाकी बैटिंग फर्स्ट वाले ने यहाँ पर इकतालीस परसेंट मैच जीता हुआ है। इसका रीज़न क्या है, ODI में तो जबकि बैटिंग फर्स्ट ज़्यादा जीतना चाहिए, बट यहाँ पर ये जीत रहा है ना, ये वही वाला सीन है कि बारिश यहाँ अक्सर होता रहता है, जिसकी वजह से बारिश का बेनिफिट सेकंड इनिंग को मिल जा रहा है, ठीक है।
अब दोस्तों लास्ट कुछ मैचेस की बात करें, श्रीलंका भी हार कर आया है ODI और न्यूजीलैंड भी ODI लास्ट मैच अपना हार के आया है, ठीक है। बाकी श्रीलंका ने थोड़े से अच्छे परफॉर्मेंस दिए, चार मैच जीते, तीन मैच जो है न्यूजीलैंड जीत कर आया। Forty one matches, forty two, fifty two matches Australia और, और न्यूजीलैंड के नाम पे रहा है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ तो न्यूजीलैंड ने थोड़े ज़्यादा जीते हैं, लेकिन इस ये होम ग्राउंड जो है श्रीलंका का है, तो इसमें बेनिफिट श्रीलंका का होना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर से कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया, आप लोगों को मैं बता दूं टेलीग्राम का लिंक फर्स्ट कमेंट में है, वहां से जुड़ेंगे तो ज़्यादा सेफ रहेंगे आप, क्योंकि मेरे नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल बने हुए हैं, उनसे नहीं जुड़िएगा। बाकी आप चाहो तो स्कैन भी कर सकते हो, at the rate real ADDA GURU Telegram पे सर्च करेंगे तो एग्जैक्ट पूरा लिखना होगा तभी आप लोगों को मेरा चैनल मिल पाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आगे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। दोस्तों अविष्का फर्नांडो खेलने वाले, पाथुम निसंका, कुशल मेंडिस, सदीरा विक्रमसिंघे, चरिता असलंका, जनित लियानेज, इसके बाद में जेफरे वेंडर से दिख सकते हैं आपको, दुनित लियानेज, महेश तीक्षणा, दिलशान मधुशंका और असिता फर्नांडो, ये आपको प्लेइंग इलेवन दिख सकता है। अब सबसे पहले पिच रिपोर्ट पे एक बार और मैं बता दूं दोस्तों, पिच कैसा होने वाला है। नॉर्मली देखो पिच की अगर मैं बात करूं तो बारिश की वजह से मैं ये नहीं कहूँगा हाई स्कोरिंग है, लेकिन ये लोग अगर नॉर्मल होता तो हाई स्कोरिंग बल्लेबाजी पिच बनाते, ठीक है। इसको क्या करते ये लोग बल्लेबाजी पिच बनाते हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सामने वाले टीम में कौन कौन है, लेकिन ये स्पिनर्स पिच ज़्यादा रहने वाला है। Will Young, Tim Robinson, Henry Nicholls, Mitchell Hay, Mark Chapman, Glenn Phillips, Mitchell Santner, Bracewell, Jack Foulkes, Lockie Ferguson दोस्तों रूल्ड आउट हो चुके हैं, इनके जगह पे गाइस ईश सोधी खेलेंगे और एडम मिलने यहाँ पर से आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, ये आपके सामने स्क्रीन पर है मेन चीज़, ठीक है, कि किस किस खिलाड़ी ने सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस दी है। और हाँ, एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, श्रीलंका में अब जो है राइट हैंडी बल्लेबाज ज़्यादा भरे हैं, तो सेंटनर के ओवर सबसे ज़्यादा होंगे। और यहाँ पर से अब जो है आपको मार्क चैपमैन जो है वो भी बॉलिंग कराते हुए नज़र आ सकते हैं, क्योंकि एक स्पिन ट्रैक रहने वाला है और लास्ट टी ट्वेंटी आई में फ्लॉप रहे पूरी तरीके से, ठीक है। और मिचेल ब्रेसवेल इनके ऑफ स्पिनर रहेंगे, हो सकते हैं सोधी यहाँ पर आप लोगों को नज़र आ जाए जो कि लेग ब्रेक कराएंगे, तो ये इनके मेन गेंदबाज होंगे। ग्लेन फिलिप्स के ओवर थोड़े कम रहने वाले, बट हाँ ये थोड़ा सा बल्लेबाजी कर जाते हैं, तो ये आपके एक डिफरेंशियल पिक रख सकते हैं आप अपने लिए, ठीक है। अगर आप न्यूजीलैंड के फेवर में, श्रीलंका के फेवर में टीम बना रहे हैं तो आपके लिए ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। देखो अगर आप बना रहे हैं श्रीलंका के फेवर में तो चार बल्लेबाज यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं, वो कौन है? पाथुम निसंका, सी एस लंका, कुशल मेंडिस, ठीक है। ये तीन खिलाड़ी ने इस बार सबसे ज़्यादा रन बनाया, ऑब्वियसली फिर से भी ज़्यादा रन बनाएंगे। जनित लियानेज पे थोड़ा नज़र रखिएगा, ग्यारह मैच में चार सौ अट्ठाईस, अट्ठाईस और फोर्टी सेवन का एवरेज है। बंदे ने ए, एक बार अर्धशतक और एक बार शतक ठोक रखा है जनित लियानेज ने, ठीक है। अच्छा आंकड़ा है, बढ़िया कर रहा है, तो आप लोग थोड़ा सा जनित लियानेज पे नज़र डाल सकते हैं। हालांकि बढ़िया खिलाड़ी है, ठीक है, बाकी छोड़िए। अविष्का फर्नांडो की बात करें तो पंद्रह मैच में चार सौ दस, सत्ताईस का एवरेज रहा है। समा विक्रमा सिंधे चौदह मैच में दो सौ छप्पन रन, इक्कीस। दुनित ब्याले वेलालागे की बात करें पाँच मैच में एक सौ चौबीस, फोर्टी वन का एवरेज। कुशल मेंडिस जो है पाँच मैच में एक सौ दो, एक सौ दो का इनका रहा। कुशल मेंडिस नहीं, कमिंदु मेंडिस, ठीक है। अब बात करते हैं बॉलिंग लीडर्स की बात करते हैं, तो आप लोग देखो तीन अगर बल्लेबाज ले लेते या चार बल्लेबाज लेते इनफ होता है, या तीन बल्लेबाज ले लीजिए ले लीजिए श्रीलंका के फेवर में जब आप टीम बना रहे हो जो टॉप बल्लेबाज है, ठीक है। अब बॉलर्स की मैं बात करता हूँ, दिलशान मधुशंका को आप देख सकते हैं नौ मैच में ग्यारह विकेट निकाल के रखी है भाई, दिलशान मधुशंका अच्छा कर रहे हैं बंदा। जेफरी वेंदरसे की बात करें, देखो ये बंदा चार मैच में ग्यारह विकेट निकाले, स्पिन ट्रैक है भाई, मस्ट पिक हो सकता है जेफरी वेंदरसे। असीता फर्नांडो आठ मैच में दस विकेट, हालांकि उतना खास खास बॉलिंग अटैक नहीं है असीता फर्नांडो का, तो उनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। तीक्षाना की बात करें नौ मैच में ग्यारह ही विकेट मिला है, लेकिन हाँ अब ऑफ स्पिनर का काम कितना आएगा ये भी एक बार नज़र डाल देते हैं। देखो Will Young right handy, Tim Robinson हो गए, Henry Nicholls left handy, Mark Chapman, Santner, Mitchell Bracewell है लेफ्ट हैंडी, काफ़ी भरे पड़े हैं तो बिल्कुल बिल्कुल काम आ सकते हैं महेश तीक्षाना भी। जुनित बैरलागी की बात करें आठ मैच में नौ विकेट निकले हैं। चरित असलंका की बात करें ग्यारह मैच में सात विकेट। जनित लियानेज जो है वो नौ मैच में एक विकेट निकाल चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है, वो भी गेंदबाजी करते हैं। अब बात करते हैं बैटिंग लीडर्स न्यूजीलैंड। अगर आप न्यूजीलैंड के फेवर में बना रहे हैं तो क्या कर सकते हैं दोस्तों, एक ही खिलाड़ी है will young जो कि तोड़ फोड़ सकता है, फोड़ सकता बंदा, फोर्टी सेवन का एवरेज है will young का, अच्छा खिलाड़ी। अगर बैटिंग पिच नज़र आ रहा है, और ये मैं आप लोगों को पहले से बता रहा हूँ, हो सकता है बैटिंग पिच बनाएंगे ये, आज बनाए या कल बनाए, नेक्स्ट मैच में बनाए, लेकिन ये बैटिंग पिच डेफिनेटली बनाने वाले हैं श्रीलंका वाले। एक पिच इनका बैटिंग ट्रैक रहेगा तो उसमें will young अच्छा रह सकता है। नौ मैच में चार सौ छब्बीस, सैंतालीस का एवरेज। ग्लेन फिलिप्स नौ मैच में दो सौ पचासी, चालीस का एवरेज। और मार्क कैपमैन आठ मैच में एक सौ पंद्रह का एवरेज। मार्क कैपमैन कुछ खास नहीं है। सेंटनर सात मैच में एक सौ दो, पच्चीस का एवरेज। हेनरी निकोल्स तीन में कुछ खास नहीं। तो इसमें सिर्फ एक और एक ही न दो नाम है खासकर, will young और ग्लेन फिलिप्स, ठीक है, ये दोनों थोड़े से अच्छे कर रहे हैं, तो ये दो को आप अपने टीम में थोड़ा सा डिफरेंशियल रह सकते हो। हाँ ध्यान में रखना दोस्तों, will young को ना लोग ट्राई नहीं करते, और आप डेफिनेटली एक बार ट्राई कर सकते हो, क्योंकि पता नहीं किस दिन ये बल्लेबाजी पिच दे देंगे, फिर भी पिच रिपोर्ट थोड़ा सा रख देखते रहना, और बारिश फिर से वही एक गेम ख़राब ना कर जाए। बल्लेबाजी पिच में will young अच्छा कर सकता है।
सेंटनर की बात कर लेते हैं दोस्तों, सबसे ज़्यादा विकेट 10 मैच में 16 विकेट और सामने जो है राइट हैंडी बल्लेबाज है, मस्ट पिक रहेंगे सेंटनर। ग्लैन फिलिप्स 10 मैच में 6 विकेट निकाले, आज थोड़े से कम निकलने के चांसेस क्योंकि राइट हैंडी ज़्यादा आएंगे। जैकब डफी 3 मैच में 4 विकेट, एडम मिलने 3 में 3, क्लर्क 1 में 1, डफी कुछ बाकी कुछ खास है नहीं दोस्तों। अब मैं टीम कंपोजिशन की बात कर लेता हूँ दोस्तों। टीम किसने, ये देखो ये रिसेंट फॉर्म है जिसमें अविष्का फर्नांडो ने 34 और 9 5 96 40 बनाए। पाथुम निसंका थोड़ा सा कंसिस्टेंसी है, कुशल मेंडिस कंसिस्टेंसी है, समा विक्रमासिंधे उतना कुछ खास कंसिस्टेंसी नहीं दिखा है। असलंका अच्छा है, कंसिस्टेंसी रहा है। जुनित लियनेज की बात करूं, विकेट ओवर मिले हैं, थोड़े आज कम ही मिल सकते हैं। जेफरे वंदर से डेफिनेटली लेना, विकेट टेकिंग नेचर के दुनित वेले ले ले लेना। महेश तीक्षणा बिल्कुल ट्राई किया जा सकता है महेश तीक्षणा को। दिलशान मधुशंका भी आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेंगे, हर मैच में विकेट निकाले। असीता फर्नांडो को चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, बाकी यहाँ पर से कुछ है नहीं दोस्तों। Will Young 26 89 105 भाई हर मैच में बना रहा है Will Young, आपके लिए डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया पिक हो सकते हैं। टिम रॉबिन्सन 28 72 45 18 बहुत अच्छा कर रहे थे, बट हो सकता है इस मैच में थोड़े बल्लेबाजी पिच रहेगा तो अच्छा कर सकते हैं। हेनरी निकोल्स की बात करें, एक नाइन्टी फाइव जीरो पचास फिफ्टी नाइन बनाए हैं, लेफ्ट हैंडी है, ये तो जल्दी हो सकता है विकेट गवा दे। कैपमैन की बात करते हैं और लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स कुछ खास किए नहीं और बॉलिंग तो कराए नहीं है, तो आप छोड़ ही दीजिए भाई फिर बॉलिंग का चक्कर, और बैटिंग से भी कुछ खास नहीं है। ग्लैन फिलिप्स हर मैच में कुछ ना कुछ कर रहे हैं, तो 41 0 17 41 रन बना रहे भाई। ग्लैन फिलिप्स रन बनाएंगे, विकेट से थोड़ा सा आप लोगों को रहना कि विकेट शायद से ना बन ले पाए। और ये भी हो सकता है कि ग्लैन फिलिप्स यार विकेट भी गवा दे स्पिन ट्रैक पे, ये भी हो सकता है जल्दी विकेट गवा दे, क्योंकि अभी तक कुछ खास तो किए नहीं है बल्ले से भी, ठीक है। तो आप उसकी जगह पे Will Young को ले सकते हो ग्लैन फिलिप्स की जगह। सेंटनर, Will Young important, Bracewell important रहेंगे। बाकी यहाँ से बात करें तो आप एडम मिलने को थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो, 1 0 2 2 2 विकेट 4 विकेट निकाल रहे हैं हर मैच में, और ये भी अच्छा कर रहे हैं भाई। जैक फॉल्क्स राइट आर्म, ये बल्लेबाजी भी थोड़ा कर जाते हैं, बाकी 2 विकेट 1 विकेट ये निकाले हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग टीम कंपोजिशन की दोस्तों। टीम कंपोजिशन कैसे होने वाले हैं तो Kusal Mendis wicket keeping session में अच्छा है, Pathum Nissanka C S Lanka batting session में अच्छे, पाथुम निसंका सी एस लंका, कुशल मेंडिस इस टीम की तरफ से हमारा 3 खिलाड़ी हो गया। अगर श्रीलंका मैच जीतता है तो ये 3 खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। Will Young और ग्लैन फिलिप्स ये आपकी बल्लेबाजी में आ गए, क्योंकि Will Young और ग्लैन फिलिप्स जो है बहुत बढ़िया कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में सेंटनर और दुनित वेलालागे ऑलराउंडर सेशन में आ गए, काफ़ी बढ़िया टीम है। और तीक्षणा, दिलशान मधुशंका, जेफरे वेंदरसी, ये टीम बहुत बढ़िया है भाई, ठीक है। तो आप इस टीम के साथ में अभी बना के रखिए और अपनी टीम जो है कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रख सकते हैं। बाकी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात कर लेते हैं तो कैप्टनसी में आप बिल्कुल सेंटनर को एज अ कैप्टन बना सकते हैं, वाइस कैप्टन जो है वो दुनित वेलालागे को बना सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ, और हाँ इतना ही नहीं, आप जो है कैप्ट वीसी जो है सी एस लंका को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है।
बाकी आप किसी गेंदबाज को चाहे तो वहाँ पर भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोग समझ पाए हैं, समझ पाए तो एक लाइक और वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, वहाँ से हमारे साथ जुड़ जाइए। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत। मिलते हैं आपके साथ में टेलीग्राम पे। ध्यान में रखिएगा, अगर आपको लॉस कवर करना है तो ज़रूर जुड़िए, काम में मज़ा आएगा, आप लोग देखोगे समझोगे, डेफिनेटली आप लोगों का लॉस कवर होगा। तो टेलीग्राम पे जुड़ना मत भूलिएगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया। तब तक के लिए इजाज़त, टाटा बाबा, जय हिंद जय भारत।